भारत के 22 करोड़ मुसलमानों को आज सबसे ज़्यादा किन चीज़ों की ज़रूरत है? शिक्षा, सशक्तिकरण और सुरक्षा। क्या उन्हें मदरसों में अच्छी शिक्षा मिल पाती है? नहीं, उन्हें विज्ञान, इंजीनियरिंग और मानविकी की अच्छी शिक्षा की ज़रूरत है, जबकि मदरसे उन्हें मजहब की बड़ी खुराक के साथ दूसरे विषयों की छोटी खुराकें ही मुहैया करा पाते हैं। आज मुस्लिम नौजवान ऊबर और ओला कैब चला रहे हैं, जोमैटो और स्विगी में घरों तक खाना पहुँचा रहे हैं, एसी और कारों की मरम्मत कर रहे हैं, लेकिन अकाउंटिंग, चिकित्सा, कानून, आर्किटेक्चर और इसके अलावा टेक स्टार्टअप में वे आज कहाँ दिखाई देते हैं? भारत की जनसंख्या में मुसलमानों की संख्या पंद्रह प्रतिशत से अधिक है, लेकिन भारतीय उद्यमियों में उनकी सहभागिता महज एक प्रतिशत से भी कम दिखाई देती है। आज़ादी के बाद से हुए सशक्तिकरण की मुहिमों में मुसलमानों को दरकिनार किया गया है। राजनीतिक घोषणा पत्रों के इस मौसम में दोनों राष्ट्रीय दलों, भाजपा और congress ने मुस्लिम सशक्तिकरण के प्रश्न को संबोधित किया है क्या? बिल्कुल भी नहीं। हालाँकि मौजूदा Lok Sabha चुनाव की बात करें तो भाजपा की ओर से एक भी मुस्लिम सांसद नहीं है, लेकिन सरदेसाई ने ये नहीं बताया कि मुसलमान भी तो भाजपा के खिलाफ एकजुट होकर वोट करते हैं। अलगाव की ताली दोनों हाथों से बजती है। सच बात यह है कि मुसलमानों को सशक्त बनाने के लिए मुख्य धारा में उनके समावेश की आवश्यकता है, लेकिन सेक्युलरिज्म को अपनी केंद्रीय विचारधारा बताने वाले दोनों ने ही उन्हें इससे वंचित किया है। Congress, Sapa, RJD, AIMIM, National Conference, Dramuk और अन्य प्रो मुस्लिम पार्टियों की नीतियाँ मुसलमानों को सशक्त बनाने की नहीं है, बल्कि मुसलमानों के खिलाफ बातें करते हैं। सशक्तिकरण और तुष्टिकरण में क्या अंतर है, ये समझना बेहद ही ज़्यादा जरूरी है। दरअसल अंतर ये है कि तुष्टिकरण से कोई दीर्घकालीन शैक्षिक या व्यावसायिक लाभ नहीं मिलता। वो मुसलमानों और भारतीय मुख्यधारा में समाहित होने और अच्छी तनख्वाह वाली नौकरियाँ, कौशल विकास, अपवर्ड मोबिलिटी और सुरक्षा जैसे उसके लाभ उठाने के लिए प्रोत्साहित नहीं करता, जबकि सशक्तिकरण में ये सब कुछ बेहद ही ज़्यादा अनिवार्य है। तुष्टिकरण वास्तव में मुस्लिम वोट हासिल करने की अदूरदर्शी नीति है, जो मुसलमानों को गरीब, अल्पशिक्षित बनाए रखती है और उन्हें कम वेतन वाली नौकरियों के आसरे छोड़ देती है। congress के चुनावी पत्र घोषणा की बात करें तो 46 पेज के इस घोषणा पत्र में जातीय जनगणना का वादा किया गया है। ये एक पिछड़ा हुआ विचार है, जिसे वीपी सिंह ने 1990 में अपने जनाधार को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल किया था, लेकिन इससे जाति को अप्रासंगिक बनाने के बजाय भारत को जाति के आधार पर और विभाजित किया गया। पर congress के घोषणा पत्र में आम मुसलमानों के लिए जीवन में सुधार लाने के लिए भारत के सबसे गरीब समुदाय के रूप में उनकी स्थिति से उन्हें बाहर निकालने और उन्हें मुख्य धारा में शामिल करने के नए विचारों के लिए लगभग ना के बराबर जगह है। हालांकि घोषणा पत्र में शिक्षा और नौकरी के लिए ईडब्ल्यूएस आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को 10 प्रतिशत आरक्षण देने का वादा जरूर किया गया है। समग्र आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट की 50 प्रतिशत की सीमा का 2022 में उसके इस आदेश के बाद उल्लंघन किया जा सकता है कि ये सीमा केवल एससी, एसटी और ओबीसी श्रेणियों पर लागू होती है, लेकिन गरीबों को नहीं। सामाजिक न्याय की जरूरत है जो जाति पर आधारित ना हो। यदि आपकी आय एक निश्चित स्तर से कम है तो इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि आप ब्राह्मण हैं या दलित। एकमात्र मापदंड आर्थिक स्थिति होनी चाहिए। मुस्लिम नेताओं ने भी अपने समुदाय के लिए आरक्षण की मांग की, चूंकि डब्ल्यूएस समुदाय के लिए आरक्षण की मांग की गई है। चूंकि डब्ल्यूएस में सभी धर्मों के नागरिक शामिल हैं, इसलिए इसे प्रगतिशील कदम कहा जा सकता है। हालांकि मुसलमानों के फायदे में भी होगा, लेकिन ना तो congress और ना ही भाजपा ने इससे पहले ऐसे किसी विचार का समर्थन किया जो शिक्षा और रोजगार के लिए आरक्षण में जाति धर्म के मापदंडों को अप्रासंगिक बताता हो। सभी पार्टियों के घोषणा पत्रों में मुसलमानों के लिए ये बिंदु शामिल होना चाहिए। पहला, हम मुसलमानों का सशक्तिकरण करेंगे, तुष्टिकरण नहीं। दूसरा, मुसलमानों को मुख्य धारा में शामिल करने के लिए नीतियां बनाएंगे। तीसरा, मुस्लिम मंत्रियों को केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल करेंगे और केवल अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री के रूप में नहीं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो। आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.